बस साथ रख जोशुद है शोटिक्रस सिल्वर पाफ मसाला सबकी जुबापर हर साल आशार माह के शुकल पक्ष की एकादशी तिथी के दिन देवशैनी एकादशी मनाई जाती है जोतिशिय गणना के अनुसार इस बार 17 जुलाई को देवशैनी एकादशी है यह दिन जगत के पालनहार भगवान विश्णों को समर्पित होता है धार्मिक मान्यता है कि इस वरत के पुन्य प्रताप से जातक को सभी तरह के सुखों की प्राप्ती होती है धार्मिक मत है कि देवशैनी एकादशी के दिन सच्चे मन से भगवान विश्णों और मा लक्षमी की पूजा करने से साधक को अक्षय पुन्य की प्राप्ती होती है और सुक्सम्रिधी में वृध्धी होती है शास्त्रों के अनुसार इस एकादशी से श्री हरीक शीर सागर में विश्राम करने चले जाती है और कार्थिक माह में पढ़ने वाली देवटनी एकादशी पर जागरित होती है चातुरमास में स्रिष्टी का संचालन भगवान शिफ करती है इस सवधी को चातुरमास कहा जाता है चातुरमास के दौरान मुंदन, विवा, ग्रिह प्रवेश, भूमी पूजन समेत आधी मांगलिक कार्य नहीं किये जाते है पंचांग के अनुसार आशाड माह के शुकल पक्ष की एकादशी तिथी 16 जुलाई 2024 को रातरी 8 बचकर 33 मिनट पर शुरू हो रही है वहीं इसका समापन 17 जुलाई को रात 9 बचकर 2 मिनट पर होगा ऐसे में इस वर्ष देवशैनी एकादशी 17 जुलाई 2024 बुधवार के दिन मनाई जाएगी